हेलो फ्रेंड्स, अगर आप न्यू मेंबर हैं तो आपका स्वागत है चैनल ब्यूटीफुल you पर। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप जब भी अपना मोबाइल ऑन करें ब्यूटीफुल you channel की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं। और इसी के साथ मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए। फ्रेंड्स, toner के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा और आप में से कुछ लोग toner का इस्तेमाल भी करते होंगे। तो क्या आपका वो तरीका एकदम सही है? आप किस तरीके से toner को इस्तेमाल कर रहे हो? toner का क्या यूज है हमारी स्किन को लेकर? अगर आपको नहीं पता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको इससे रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन एंड डिटेल बताऊंगी, जिससे आपकी स्किन की क्वालिटी बेहतर होगी और इस्तेमाल करने का सबसे बेस्ट तरीका आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे आपकी स्किन की क्वालिटी में बहुत ही ज्यादा इंप्रूवमेंट आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Biotique Bio Cucumber Toner, जो हंड्रेड परसेंट प्योर है। क्योंकि आप जब कभी भी toner इस्तेमाल करते हैं ना, तो आप हमेशा ये ध्यान रखिए कि वो अल्कोहल बेस्ड ना हो और एकदम प्योर इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर ऐड किए गए हों, जो एकदम हर्बल हो, एक्सट्रैक्टेड हो प्लांट से, वो ही आपकी स्किन के लिए बेहतर रहेंगे। फ्रेंड्स, क्लींजिंग के बाद अपने फेस को क्लीन करने के बाद टोनिंग जरूर करनी चाहिए, toner का इस्तेमाल करना चाहिए। उससे आपके फेस का एक्स्ट्रा ऑयल जो रह जाता है, जो फेस वॉश से भी दूर नहीं होता, वो toner से दूर होता है। तो इसीलिए अगर आप toner इस्तेमाल नहीं कर रहे तो आप बहुत ही गलत कर रहे हैं। अभी से ही toner का इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। पहले हम बात कर लेते हैं प्राइस एंड पैकेजिंग की। तो ये कुछ इस तरीके का जो Biotique Bio का कुकुम्बर toner है, ये इस तरीके की कार्डबोर्ड पैकिंग में आता है। वन सेवेंटी फाइव रुपीज की वन ट्वेंटी एम एल की बॉटल ये हमें मिल जाती है। toner आराम से आपका थ्री फोर मंथ तक यूज हो जाएगा। अगर आप डेली यूज करेंगे तो थ्री फोर मंथ तक आप इसको इजीली यूज कर सकते हैं। काफी सारे ऐसी चीजें इनके अंदर ऐड की गई हैं जो हमारी स्किन की क्वालिटी को बहुत ही ज्यादा इंप्रूव बनाती हैं और एक अलग सी ही वेरिएशन आपके फेस पर देखने को मिलती है, लाइक चमक वगैरह बहुत ही ज्यादा आ जाती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में और किस तरीके से toner वर्क करता है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर हिमालय वाटर के साथ साथ मिंट, हल्दी रूट और साथ में ही कुकुम्बर को ऐड किया गया है, जो हमारी स्किन को लाइटन करने में और हमारी स्किन के पी एच बैलेंस को लेवल करने में हेल्पफुल रहते हैं। तो अगर आप toner को इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो आप हमेशा हंड्रेड परसेंट प्योर या आयुर्वेदिक ही toner का इस्तेमाल कीजिए, वो आपकी स्किन की क्वालिटी को बहुत ही बेहतर बनाएगा। और अगर आपने इसको डेली लाइक वन मंथ तक अगर आपने इसको यूज कर लिया और मेरा क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग वाला रूटीन जिसका लिंक पॉपअप हो चुका है, अगर आपने उसको फॉलो कर लिया तो वन मंथ के अंदर आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट एंड बेबी टाइप हो जाएगी, आपकी स्किन की क्वालिटी बहुत ही अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स toner के बारे में। toner हमारी स्किन की क्वालिटी को मैंने आपको बताया कि इम्प्रूव करता है और साथ में ही हमारे फेस की जो कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है ना, लाइक हमारे हेयर्स आने लगते हैं, फेशियल हेयर आने लगते हैं, अगर आप डेली इन प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे तो आपके फेशियल हेयर की ग्रोथ भी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी।
अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें toner को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। मैं डेली में अपने हैंड से ही इसको अपने फेस पर अप्लाई करती हूँ। आप चाहे तो कॉटन बॉल भी ले सकते हैं। सेम प्रोसेस करना है। यहाँ पर मैं हैंड पर ले रही हूँ। कॉटन बॉल में आपको थोड़ा सा अमाउंट toner का लेना है। क्लींजिंग करने के बाद अपने फेस को क्लीन करने के बाद toner को अप्लाई करना है। लाइक वन टू मिनट के अराउंड ही आपको अपने फेस पर toner को इस्तेमाल करना है। डैब डैब की हेल्प से अपने फेस और नेक एरिया पर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और साथ में ही अगर आप कॉटन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कॉटन की हेल्प से भी इसी तरीके से आपको लगाना है। ऐसा करने से आपकी स्किन का जो एक्स्ट्रा का ऑयल रह जाता है, जो इवन फेस वॉश से भी दूर नहीं होता, वो इसी से दूर होगा। आपके फेस के एक्स्ट्रा के सॉल्ट को, अगर आपके स्किन पर कोई भी क्लोरीन का पार्ट आ चुका है, लाइक जो हमारे घरों में टैप वाटर होता है उसमें भी बहुत सारी ऐसी इम्प्योरिटीज होती हैं जो हमारे फेस पर रह जाती हैं वॉश करने के बाद, तो toner उसको कम कर देता है और आपकी स्किन को एकदम प्योर एंड फ्रेश बना देता है। और इसके बाद आप मॉइस्चराइजर लगाना बिल्कुल मत भूलिए। अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग मॉइस्चराइजर जरूर अप्लाई कीजिए विद इन टू मिनट्स। मैं आपको बताऊंगी कि इस प्रोडक्ट के बारे में मुझे क्या सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। एक तो ये लाइट ग्रीन कलर का है और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है और एकदम क्लियर लुक देता है। लगाने के बाद आपको पता भी नहीं चलता कि आपने toner इस्तेमाल किया है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है। अगर हम फ्रेग्रेंस की बात करते हैं तो थोड़ी स्ट्रॉन्ग हर्बल फ्रेग्रेंस है, जिनको लाइट और माइल्ड पसंद है मे बी उनको इसकी फ्रेग्रेंस पसंद ना आए। और लगाने के बाद ये टू मिनट्स में, फ्यू मिनट्स में ही फेड आउट हो जाता है। ये हमारे फेस की इम्प्योरिटीज़ को तो दूर करता ही है, साथ में हमारे फेस के एक्स्ट्रा ऑयल को कंट्रोल करता है, जो ऑयल सिक्रेशन की प्रॉब्लम होती है उसको कम करता है और गर्मियों के लिए सबसे बेस्ट है। कूलिंग सेंसेशन हमारी स्किन पर देता है, लाइक पी एच बैलेंस के साथ साथ हाइड्रेटिंग एंड कूलिंग वाला भी काम ये कर देता है। ये अल्कोहल फ्री है, सबसे बेस्ट थिंग, और हंड्रेड परसेंट ये बोटेनिकल एक्सट्रैक्ट से बनाया गया है जो प्योर वेज है और साथ में ही हमारी स्किन की क्वालिटी को बहुत ही बेहतर बना देते हैं। एक सौ बीस एम एल एम एल की ये bottle three four month easily आप इसको यूज कर सकते हैं, तो क्वांटिटी भी काफी बेटर है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इस प्रोडक्ट के बारे में मुझे क्या पसंद नहीं आया। तो एज you can see जो पैकिंग है वो not spill proof type की है, लाइक प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा वेस्टेज होगा अगर आप हैंड्स पर डायरेक्ट ले रहे हैं तो प्रोडक्ट में भी वेस्ट हो जाए, तो इसलिए आप कॉटन बॉल का इस्तेमाल कीजिए। एंड जो इसकी सेंसेशन है वो थोड़ी सी स्टिंग वाली है, लाइक स्टिंगिंग चुभने वाली है। सेंसिटिव स्किन के लिए थोड़ा सा ये डाउट में हो सकता है। एंड जिनकी स्किन ड्राई है वो इसको इस्तेमाल ना करें क्योंकि आपकी स्किन को और भी ज़्यादा ड्राई बना सकता है।
एंड ये फ्रेंड्स आपके जो पोर्स हैं जो लार्ज हो गए हैं उनको कम तो कर देगा बट ख़त्म नहीं करेगा। तो ये थोड़ा सा इसका यहाँ पर मुझे ड्रॉबैक दिखा। अब मैं आपको बताती हूँ toner को इस्तेमाल करने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। अगर आप toner इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी स्किन को क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो सबसे पहला जो यहाँ पर बेनिफिट होता है, आपके जो पोर्स होते हैं उनको श्रिंक कर देगा। यस, अगर आप डेली में अपने फेस को क्लींजिंग, टॉनिक, मॉइस्चराइजिंग तीनों से ही फॉलो कर रहे हैं, अपना skin care रूटीन अच्छा बनाया हुआ है और toner का सही toner का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपके फेस के जो पोर्स हैं उनको डेफिनेटली मिनिमाइज कर देगा और आपकी स्किन की क्वालिटी को बेहतर बनाने में भी हेल्पफुल रहेगा। तो आप toner का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। एंड फ्रेंड्स, लिंक मैं दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर लेना। अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो आप वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। Second benefit which I feel about toner, ये हमारी स्किन के पी एच बैलेंस को रिस्टोर करता है। लाइक like आपके फेस पर ना तो ज़्यादा एसिडिक और ना ही ज़्यादा बेसिक इफेक्ट लाता है, क्योंकि जब हम क्लींजिंग करते हैं फेस वॉश जिसके अंदर बेस होता है तो उससे हमारे फेस पर बहुत ही ज़्यादा बेस बनने लगता है, तो ये उसको बैलेंस करता है और एक्स्ट्रा के जो एसिड होते हैं लाइक वाटर वगैरह में जो एसिड आ जाते हैं उनको भी कम करने में ये हेल्पफुल रहता है। तो इसलिए आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। थर्ड बेनिफिट toner को इस्तेमाल करने का, ये हमारी स्किन पर एक प्रोटेक्शन की लेयर बनाता है जिससे हमारी स्किन फाइट करती है against the bacteria, against the pollution. Like pollution में जाने से हमारी स्किन की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा डल हो जाती है। तो अगर आप बाहर भी जा रहे हैं, अगर आप घर में भी हैं, तो आप क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग डेली इस्तेमाल कीजिए और toner का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। फोर्थ बेनिफिट, हमारी स्किन के मॉइस्चर को बनाए रखता है, लाइक हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। यस I know, moisturiser का काम ही होता है मॉइस्चराइज करना, बट अगर आप टोनिंग भी कर रहे हैं अपने फेस पर रेगुलरली तो वो भी आपकी स्किन के मॉइस्चर को बरकरार रखेगा, उसको लॉक करके रखेगा, आपके फेस को ना तो ज़्यादा ड्राई अप होने देगा और ना ही ऑयली होने देगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो प्रोडक्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये normal to oily skin type के लिए सुटेबल है। इसमें नॉर्मल टू ड्राई स्किन के लिए भी आता है, तो आप हमेशा अपनी स्किन टाइप के ही अकॉर्डिंग प्रोडक्ट परचेज कीजिए, तभी वो आपकी स्किन की क्वालिटी को बेहतर बनाएंगे। तो चलिए अब last but not the least हम बात कर लेते हैं इसके फिफ्थ बेनिफिट की। ये हमारी स्किन को रिफ्रेश करता है और जो हमारे हेयर्स होते हैं लाइक फेशियल हेयर्स जो होते हैं उनके ग्रोथ को कम करने में हेल्पफुल रहता है। जी यस, अगर आप क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग डेली में रूटीन में फॉलो कर रहे हैं तो आपके हेयर की ग्रोथ को कम करने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है और आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा बेबी टाइप बना देता है। तो इसलिए आप अपनी स्किन की केयर ज़रूर कीजिए।
सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली ये प्रोडक्ट एंड इससे रिलेटेड कुछ टिप्स जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं कि toner को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, कब और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, होपफुली वो आपके लिए हेल्पफुल रही होंगी। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो को ढेर सारे लाइक ज़रूर कीजिए और मुझको कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो एंड टिप्स कैसी लगी। और इसी के साथ मेरी पुरानी वीडियोस को ऊपर आई बटन पे क्लिक करके ज़रूर चेक कीजिए। ऊपर लिंक आ चुके हैं, क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग के सभी प्रोडक्ट्स के लिंक मैंने ऊपर दे दिए हैं और कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।